अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स। तो आज की वीडियो में जो है हम स्टार्ट करेंगे लेक्चर नंबर थ्री का पार्ट थ्री और आज का टॉपिक जो होगा हमारा वो होगा polysaccharides. पॉलीसैकेराइड जो होती है वो थर्ड क्लास होती है carbohydrates की और ये ऐसे कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो कि सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट रखते हैं और जब इनकी हाइड्रोलिसिस की जाती है तो उसके रिज़ल्ट में हमें क्या मिलते हैं, बहुत सारे मोनोसैकेराइड्स एज अ यूनिट के तौर पर। और पॉलीसैकेराइड फॉर्म्ड होते हैं किस तरह से, जब कंडेंसेशन की जाती है बहुत ज़्यादा हंड्रेड्स या फिर थाउजेंड्स ऑफ मोनोसैकेराइड यूनिट्स की, तो फिर हमारे उसके रिज़ल्ट में क्या प्रोडक्ट फॉर्म्ड होता है, पॉलीसैकेराइड। उसके बाद Classification की बात की जाए तो चार क्लासेस होती हैं polysaccharides की। नंबर वन पे आता है starch. तो सबसे पहले एक एक करके नाम के साथ ही हम डिस्कस करते जाएंगे। नंबर वन पे जो क्लास आती है हमारी पॉलीसैकेराइड की वो होती है starch. Starch जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला फूड मटेरियल है हायर प्लांट्स के लिए। ये जो है सीरियल्स, लेग्यूम्स, ट्यूबर्स और दूसरे वेजिटेबल्स के अंदर पाया जाता है और ये एमाइलोज और एमाइलोपेक्टिन से बन के मिलता है, मिल के बनता है। और अगर बात की जाए कि इसके आयोडीन टेस्ट की, तो जब इसका आयोडीन टेस्ट किया जाता है तो ये कौन सा कलर देता है, ब्लू कलर देता है। अच्छा, ऊपर बात आई थी एमाइलोज की और एमाइलोपेक्टिन की। तो एमाइलोज क्या होता है, बहुत सारे ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स जब स्ट्रेट चेन में ज्वाइन हुए होते हैं तो वो एमाइलोज का स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं जो कि हॉट वाटर के अंदर क्या होता है, सॉल्यूबल होता है। जबकि एमाइलोपेक्टिन क्या होता है, एक ब्रांच चेन होती है ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स की जो कि हॉट और कोल्ड दोनों वाटर के अंदर सॉल्यूबल नहीं होती, यानी कि इनसॉल्यूबल होती है। उसके बाद सेकंड क्लास जो होती है पॉलीसैकेराइड की वो क्या होती है, glycogen. Glycogen भी एक क्या होता है, पॉलीमर होता है एक तरह से ग्लूकोज का। इसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर जो है वो starch से सिमिलर होता है। ये जो है एनिमल्स के अंदर पाया जाता है, तभी इसे animal starch कहा जाता है। ये एक एमसीक्यूज़ के तौर पे भी आ सकता है कि glycogen को animal starch भी कहते हैं, जो कि ज़्यादातर किसके अंदर पाया जाता है, हमारा बैक्टीरिया में और फंजाई के अंदर। एनिमल्स के अंदर भी ये ज़्यादातर पाया जाता है और किसके अंदर पाया जाता है, लिवर के अंदर और मसल्स में। और इसके आयोडीन टेस्ट की बात की जाए तो ये आयोडीन टेस्ट पे कौन सा कलर देता है, रेड कलर देता है। उसके बाद थर्ड क्लास की बात की जाए तो वो क्या होती है, cellulose. Cellulose भी एक तरह से पॉलीमर होता है ग्लूकोज का और सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला नेचर वाइज कार्बोहाइड्रेट कौन सा है हमारा, cellulose. ये एक इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है और ये बहुत ज़्यादा हाईली इनसॉल्यूबल होता है वाटर के अंदर और ये ह्यूमन बॉडी के अंदर डाइजेस्ट नहीं हो सकता। और जब इसका आयोडीन टेस्ट किया जाता है तो ये कोई भी कलर नहीं देता।
और cellulose के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि cellulose के अंदर क्या होता है, ग्लूकोज यूनिट्स जो हैं वो जॉइंट होते हैं स्ट्रेट चेन के अंदर और कोई ब्रांच चेन प्रेजेंट नहीं होती इसके अंदर। ये स्ट्रेट चेन जो है वो आगे जाके स्पायरली कॉइल्ड और कंडेंस्ड होती है और क्या बनाती है, एक तरह से ट्यूब्स बनाती है। और फिर ये ट्यूब्स जो हैं cellulose की आगे जाके सेल सेल वॉल फॉर्म करती है, किसकी, प्लांट सेल्स की। ये ट्यूब्स जो cellulose की बनती हैं वो प्लांट सेल्स की सेल वॉल को फॉर्म करती हैं। उसके बाद फोर्थ और लास्ट क्लास जो है पॉलीसेकेराइड की वो क्या होती है, Chitin. Chitin का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है, सी एट कार्बन एट होते हैं, हाइड्रोजन थर्टीन होते हैं, ऑक्सीजन फाइव होते हैं और नाइट्रोजन एक होता है। और एन यहाँ पे जो लगा हुआ है ये पॉलीमर को रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद ये क्या होते हैं, लॉन्ग चेन पॉलीमर होता है किसका, एन एसिटाइल ग्लूकोज एमाइन का। एन एसिटाइल ग्लूकोज एमाइन क्या है, एमाइड डेरिवेटिव ऑफ ग्लूकोज, यानी यानी कि एमाइड से निकला हुआ है ये, और ये किसके साथ अटैच हुआ होता है, ग्लूकोज के साथ अटैच हुआ होता है। उसके बाद इसका स्ट्रक्चर जो है Chitin का सिमिलर होता है cellulose से, और ये क्रिस्टलाइन नैनो फिब्रिल्स बनाता है, यानी कि बहुत छोटे छोटे नैनोमीटर में मेजर किए जाते हैं, इतनी लेंथ के ये फिब्रिल्स बनाता है, फाइबर्स बनाता है, जो कि स्ट्रक्चर वाइज कैसे नज़र आते हैं, क्रिस्टलाइन। फंक्शनली जो है ये इसको हम किससे कंपेयर कर सकते हैं, एक क्रेटिन प्रोटीन से। और अच्छा, इसकी दो टाइप्स होती हैं इस पॉलीसेकेराइड की, कि मॉडिफाइड और अनमॉडिफाइड फॉर्म। दो फॉर्म्स होती हैं इसकी, एक मॉडिफाइड फॉर्म और अनमॉडिफाइड फॉर्म। मॉडिफाइड फॉर्म जो होती है Chitin की, उसके अंदर नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, जो कि उसको क्या करता है, अलाउ करता है कि वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग को क्या करवाए, इंक्रीज़ करवाए। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंक्रीज़ किसके दरमियान करवाए, जो उसके बराबर में पॉलीमर्स होते हैं उनके दरमियान हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंक्रीज़ होती है, जिसकी वजह से उसको ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलती है। जबकि अनमॉडिफाइड और प्योर फॉर्म की बात की जाए Chitin की, तो वो क्या होती है, ट्रांसलूसेंट होती है, लायबल होती है, रेजिलिएंट होती है और बहुत ज़्यादा टफ होती है। और ये ज़्यादातर किसके अंदर पाई जाती है, आर्थ्रोपोड्स के अंदर। और ज़्यादातर जो Chitin हमारा पाया जाता है वो मॉडिफाइड फॉर्म में पाया जाता है। उसके बाद स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि ये एक Chitin है, इसका स्ट्रक्चर है, और इसमें ये जो है ये क्या है, ग्लूकोज एमाइन है, और ये जो लगा है हमारा ये क्या है, एन एसिटाइल ग्रुप है। तभी इसको क्या कहा गया है कि ये एक पॉलीमर है एन एसिटाइल ग्लूकोज एमाइन का। तो इस तरह से आज के लेक्चर में जो है हमने लास्ट क्लास ऑफ कार्बोहाइड्रेट पढ़ी, जो कि क्या थी, पॉलीसेकेराइड, और उसकी फर्दर चार क्लासेस हमने डिस्कस की। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।